आप सब आई होप सबच्चे होंगी और मैं भी बहुत अच्छी हूं यह मैं लड़ू बना रही हूं यह सर्दियों में बहुत फायदा करते हैं और यह दिखी कितनी अच्छे बहुत टेस्टी बने थे मैंने फर्स टाइम बनाया है तो आप जरूर ट्राइ कीजिए बहुत अ करते हैं और मैंने चाहिए छिसी रबना के नहीं डाला है गुड़ को सीधे डायरेक्ट फोड़ के डाला है गुड़ तो बहुत टेस्टी लग रहे थे और यह मैंने गाद ले लिए है फ्राइ कर लिए यह ड्राइ फूर्ट सारे मैंने फ्राइ कर लिए हैं इमकाने है यह गाद को थोड़ा बारी पिकल लूगी, ज्यादा महीं नहीं करना हल्का सा बारी पिकलना है, और यह नहीं डाल के आटा पुंज़ लूँगी, अच्छे से फुंज़ना है, तर बड़ी अच्छे पिसूर आने लगे, और यह मैंने हल्दी फ्राइ करके डाल दी है, और सॉंट डाल दीती फ्राइ करके और गाद है और दीजिए आटा मेरा भूंज गया है तो अब मैं ये गुड़ पैने बारी के फोड लिया है तो मैं गरम आटे में ही मिला दूँगी जिसे की गुड़ अच्छे से पिगल जाए और मैं ये जल्दी जल्दी मिला दूँगी गुड़ आटे में और मैंने आटे में मिला दिया और ये ड्राइफूट जो फ्राइ किये थे तो मैं इनको मिला दूँगी आटे में फिर थोड़ा थोड़ा आटा करके गरम करके फिर उनके लड़्टू बनाऊंगी गी मिला के औ मैं जाल दूंगी कि और यह गरमी गरम में बनते हैं ठंडा जाता है तो बनता नहीं है कि कज़़ों तो मैं यह अर्टा गरम कर दूँगी और जब गरम हो जाएगा तो कि यह कलार बदल जाएगा गुर का गल कलर आजाएगा और एक हाँ से बन नहीं रहा था मुझे एक हाँ से फॉन लिए थी और एक हाँ से वीडियो बना रही देखी गड़ पर गल गया है गरम हो गया आटा तो अब मैं घी मिला दूँगी और घी मिलाने के बाद मैं जल्दी जल्दी लट्टू बनाऊंगी और इस टाइप से बनाने से मुझे बहुत टेस्टी लगे लट्टू फर्स टाइम बनाए थे मैंने अच्छे बन रहे हैं लट्टू और आपको भी सेव में बना सकते हैं छोटे या बड़े जितने बड़े खाने हो आपको चल्डी ये लट्टू बना लेते हैं जल्दी जल्दी वहाग अगर मेरा डीओ अच्छा लगए तो लाइक करना से स्क्राइब करना से एर करना कमेंट करना बताना कैसा लागा डीओ और मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइ थेंक यू थेंक यू थेंक यू सो मच इंक यू बाइ रहता हैं उक्वाइ रहता हैं नेक्षाच्छर और मिलते हैं तक के लिए बाइब काईप प्रूस्यार को